हलो दोस्तों कैसे हैं आज हम लोग बिहार सिविल कोट का सेशन को आगे बढ़ा रहे हैं दोस्त इसमें हम लोग हिंदी का हम लोग पिछले वीडियो में संछेपन देखे बत्र लेखन देखे और लास्ट वीडियो में हम लोग क्या देखे बाबू अंसीन पैसेज यानि कि अ को लिखने वाला question answer हो, यानि कि subjective question हो, तो कैसे handle करेंगे, अब हम बात करें कि objective question होगा तो कैसे handle करेंगे बाबू, pattern बिल्कुल सेम है, पूरे passage को पढ़ना है, questions को फिर पढ़ना है, और उसको दुबारा passage पढ़ना है, underline करना है, जहां पर जैसा question होगा, अर्थ को समझते उसको हम लोग option को tick करेंगे, कभी-कभी, शब्द जैसा हम आपको पिछले वीडियो में बताये थे, कोई-कोई शब्द का अर्थ पूछता है, सामानार्थी सब्द पूछेगा, विलोम सब्द पूछेगा, मुहावरा दिया रहेगा, वो पूछेगा, मतलब इस तरह का बह कोक्ती, थोड़ा सा धियान में रखना पड़ेगा, तब जाकर हम लोग पूरा का पूरा अटेम्ट कर पाएंगे, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, आपको कुछ मुहावराज भी बताएंगे, जो मुहावरे आपके लिए बहुत important होंगे, जो examination point of view से हैं, जो सारे exams में आये में ही आया हुआ होता है, आप मेरे वीडियो में, पिछली वीडियो में भी जो हम आपको math का section सिखाए हैं, उसमें आप देखेंगे, जो question आता है, वो SSC, आपका CPO, LDC, CGL का आया हुआ question ही हम आपको solve करवाते हैं, हमेशा मेरे target होता है बाबु, एक आपको exam में आया हुआ question जो होगा, वही आपको दिया जाए, ताकि एक आपके दिमाग में बैठ जाए, कि इस तरह का question exam में आता है, ताकि आपको solve करना और आपका अभ्यास करना आपके लिए आसान हो जाए, ठीक है, तो देखें, आपके screen पर एक passes दिख रहा होगा, एक unseen passes, यानि कि औपठित शेर ऐसे दहारता है, कि उसकी दहार की आवाज एक बार में दो-तीन दिशाओं में आती प्रतीत होती है, यह बात वैसी असमभण नहीं है, जैसी लगती है, क्योंकि पक्षियों की और कीटों की बहुत सी प्रजातियां में यही चकित कर देने वाली शक्ति होती है, असपस इससे डर कर उससे दूर भागने के बदले अपने सिकारी की और ही भाग सकते हैं, अब देखिए, प्रशन क्या बोलता है, आप इसको पढ़ लिए, अब कोशन को देख लीजिए, यह अधवुत सकती सेर के लिए इस रूप से उपयोगी हो सकती है, कि उसका सिकार पहला, ब बहुत से खाली जगह के पास यही सकती होती है, अब एका करके फिर से अगदुबारा से हम अगर कोशन को पढ़ेंगे बाबू, तो देखिए, अर्थ आपको पैसेज में ही दिखना सुरू हो जाएगा, कहां कहां पर लिखा हुआ है, जैसे देखिए, यह अधवुत सकती स से दूर भागने के बतला है, अपने सिकारी की और ही भाग सकते हैं, इंसरेक्ट आपको दिख रहा है, बहुत का प्रयावाची क्या हो सकता है, बहुत मतलब क्या होता है, बहुत ज्यादा, मेनी, बहुत परकार के, तो अधिक का इसका अर्थ हो सकता है बाबू, अगला चिसा के चल जाना मतलब्visible आपको डरा के चल जाते हैं चेहर की दाहड आती हुई से तसे रहा होती होती है यह आपको ध्यान में रखना है बाबू से अगर हम लोग हैंडल करेंगे तो सारा कोश्चन बन जाएगा देखिए दूसरा अनुछिद भी एक आपको बताते हैं देखिए आपके स्क्रीन पर दीख रहा होगा एक समय एक तोता था जो अन्य बहुत से तोतों के साथ एक अंजीर के पेंड पे रहता था वे सब पके फल क खाने का आनंद उठाते थे और पेंड पर खुसी से रहते थे कुछ साल में अंजीर का पेंड बुढ़ा हो गया और उसने फल देना बंद कर दिया केवल एक को छोड़कर अधिकांस तोते उड़कर भाग गये उसने कहीं भी जाने से इनकार कर दिया देताओं के राजा सक् अपने मित्र को नहीं छोड़ सकता क्योंकि उसने बर्सों तक मुझे भोजन दिया है यह सुनकर सक्का प्रसन हो गया वह तुरंत अपने पुराने रूप में आगया और बोला पेंड के प्रति तुम्हारी भावनाओं से मैं प्रभावित हुआ उसके बाद उसने तोते से क कि उसमें साल भर फल लगें जैसे पहले लगते थे ऐसा ही हो सक्का ने कहा और वह अंजीर कब्रिक्ष जिवित हो गया और फल में से लद गया देखिए कितना सुन्दर ये अनसीन पैसे जबाबू अनुछेद में वेस बदलकर का क्या अर्थ होता है तोते ने सक्का से क्या मांगा कहानी हमें क्या बनने के सिख्षा देती है अधिकांस तोते उड़कर भाग गए क्योंकि तोते ने वही रहने का निर्णे लिया क्योंकि देखिए एक कोश्चन है बाबू दुबारा से अगर इस कोश्चन को पढ़ने के बाद से स्पैसेश को हैंडल कीजेगा तो फट बनेगा जैसे देखिए हम तो पढ़ नहीं रहें हमको सब याद है इसलिए हम फटा फटा आपको बता दे रहें बट आप दूबारा से देखेंगे तो आपको जल्दी समझ में आ जाएगा अनुछेद में वेस बदलकर का अर्थ होता है अपना रंग रूप बदल दे देखें लिखा हुआ है कि मेरे मित्र में अनेक वर्स तक मुझे सरंदी उसे सकती दीजे कि उसमें साल भर फल लगे जैसे पहले लगते थे यानि पीड में साल भर फल लगे यह उसका ओप्सन दोस्त कहानी हमें क्या बनने के सिक्षा देती है कहानी हमें सक्चा बनने के सिक वे अब अंजीर के फल का आनंद नहीं ले सकते थे तोते ने वही रहने करें ने लेकर को क्योंकि वह स्वार्थी पक्षी नहीं था वो अपने मित्र का साथ नहीं छोड़ना चाहता था क्योंकि वो मित्र उसका हमेशा से मदद कर रहा था ठीक है तो बाबू इस तरह से हम लोग क्या देखे दो पैसेज को देखे हम आपको क्या करेंगे इस वीडियो के अंत में बहुत सारा आपको दे देंगे अंसीन पैसेज जो आप उसको सॉल्व करेंगे अपने से हल कीजिएगा उसका एंसर भी दे देंगे बाबू लेकिन पहले खुद से हल कीजिएगा और उसके बाद आप उसका एंसर मिलाइएगा कम से कम आपको हम 10-15 दे देंगे इससे क्या हो जाएगा कि आपका थोड़ा प्रैक्टिस हो जाएगा अगर आपको और चाहिए होगा बाबू हमको कमेंट में डालिएगा कि सानम को थोड़ा और भेज दीजिए ठीक है हम आपको और भी भेज देंगे डाल देंगे ताकि आपको प्रैक्टिस करना आसान हो जाए यह बाबू दो तरह के लोग है जैसे एक जो बहुत दिनों से प्रैक्टिस कर रहे हैं जो बहुत सारे बच्चे ऐसे भी होगे जिनका बहुत दिनों से पड़ाई चुटी हुई होगी तो घबरानी की जुरुत नहीं है हम सारा चीज इसमें दे रहे हैं आपको बस आपको हमारे साथ बने रहना है और वीडियो को देखते रहना है जैसे जैसे बोलें वैसे वैसे करते रहना है बाबू यहां तक तो हम लोग इतना चीज़ सीखे आने वाले वीडियो में हम लोग क्या सीखेंगे कुछ important मुहावरे जो exam में आये हुए हैं और अनेक सब्दों के बदले एक सब्द कुछ बहुत important संदी वीख्षेद और समास वीग रहा हम लोग सब के बारे में जो बहुत exam में आया हुआ question होता है दोस्त हम क्योल उसी को आपको बताएंगे बाकि तो आपके पस किताब होगी आप बहुत सारा चीज पढ़ेंगे किताब में तो सारा चीज दिया रहता है लेकिन हम आपको वही बताएंगे भले हम 20 क्यों न बताएं 40 क्यों न बताएं 35 क्यों न बताएं जो exam में आया हुआ होगा सिर्फ वही question हम आपको बताएंगे बाकी आप उसके इर्दगीद और भी ज्यादा पढ़ लेंगे तो आपको अच्छा लगेगा कुछ हम आपको ऐसे भी बता देंगे लेकिन हम ज्यादा तर question जो आपको बताएंगे यहाँ पर exam में आया हुआ ही बताएंगे ठीक है बाबू अभी वीडियो के लास्ट में आपको सारा sequence में मिल जाएगा है लगतार होके मिल जाएगा है ठीक है मिलते हैं अगले वीडियो में ध्यान से पढ़िए बाबू जम के पढ़िए थैंक्यू झाल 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 झाल